हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो मैं इस्टेडी फीर फीजिकल एजूकेशन चैनल दोस्तों बेश्ट कोस्चनों का सिर्ज लेकर कि मैं आपके सामने उपस्ती थूँ और आप सभी यंपीर सूपर टेट वर्ग टू एन थ्री एन एमर्स वेकेंशी भी आ चुकी है एन यूपी टी रिविजन कोस्चन्स लेके आई हूँ जो बेश्ट से बेश्ट कोस्चन्स यहां पर रखा गया है जो डेली बेसेस पे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं जब तक आपका एक्जाम नहीं हो जाता तब तक यह प्रैक्टिस चलता रहेगा और दोस्तों आप अपना स्कूर चेक कर सकते हैं जो भी डाउट होगा जिस कोस्चन्स में उस सब मिलकर साल्व करेंगे और जो भी डाउट होगा कमेंट में आप बताइए और डेली बेसेस प्रैक्टिस किजिए यह आपका तीसरा वीडियो है फ्रैक्टिस स्टार्ट हो गया है और फ्री में कांटेक्ट हैं तो दोस्तो समय नश्ट नकर्टिव चलते हैं कोस्चन्स के तरफ कोस्चन्स है पहला कोस्चन्स है कि होड यानि हीड़े के पहले पंप को क्या कहते हैं तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं जो हीड़े है इसकी क्रिया तालियुक यानि रिद्मिक होती है प्रें इसकी शंकूचन की दर को बेगस तंत्रिका निधायत करती है याद रखेगा बेगस तंत्रिका और सिंपेथेटिक तंत्रिका संचालित करते हैं जब यहां से आवेग यानि जो इंपर्स होते हैं वहां सबसे पहले ऐसे नोट से सुरू होती है यह से नोट जिसे हम पेस मेकर भी कहत जो हिरे की गती को संचालित करता है तो यसे नूड जहां पे जो सीरा होती है अगर महासीरा और निम्न महासीरा समस्त सरीर से त्रक्त को लेकर दाएं अलिंद में आती है तो दाएं अलिंद में कोशिकाओं का पुरा गुच्छा होता है वहीं पे होता है यसे नूड तो जब तंत्रिकार से आवेग आता है यानि कि electrical impulse आता है जिससे हमारा muscles contract होती है तो उसे node पर सबसे पहले कहां यसे node जो अलिंद के superior vena kaway के नीचे इसीद होती है यह से नोड को हम साइन वेट, एट्रियल नोड कहा जाता है, अब यहां से एसे नोड से जो impulse यानि आवेग होते हैं, दाएं और बाएं अलिंद में जाता है, जिससे दाएं और बाएं अलिंद जोनों ये एक सा संकुचित होते हैं, और जब दोनों ये एक सा संकुचित होते ह तो दाएं तरफ जो ट्राइकरस्पिट बाल्व होता है तो दाएं तरफ जो बाइकरस्पिट बाल्व होता है यानि ट्राइकरस्पिट बाल्व दाएं अलिंद और दाएं निले के बीच होती है अब बाइकरस्पिट बाल्व जो है बाइकरस्पिट बाल्व जो है बाइकरस् जाता है जिससे हिदय की प्रथन धोनी सुनाई देती है अब फिर यही जब ऐसे नोड से जो आवेग होता है वो जाता है ए भी नोड पर यानि की आर्ट्रि वेंट्रिकिलर नोड पर अलिंद में निलय में जाता है तो फिर दोनों निलय कांट्रेक्ट होती है जब दोनों नि की जाता है शुद्ध होने के लिए और निलय सुद्ध रख्त एरोंटिक वल्व के रास्ते महा ध्मनी जाकर के समस्त शरी में भेज दिया जाता है उसके बाद जो है निले सिथिलन यानि की कुछ आराम के आवस्था में आता है जिससे उसके भितियों यानि दिवारों पर दाव कम हो जाता है और दोनों सेमुलिलर वाल्ब यानि की पलमोनरी वाल्ब एंड एरोटिक वाल्ब बंद हो जाते हैं इसे हिदे की दिती धोनी सुनाई देती है, तो प्रथम धोनी को कहते हैं लब और दिती धोनी को कहते हैं डब, हिदे की धोनी लब डब डब एक रिदमिक होती है, ताल युक्त होती है, तो जब दोनों अलिंद सग कूचन होते हैं, कांट्रेक्ट होते हैं, तो ट्राइक कैस् मुर्म चूबढ़ाया यह इसलिदुजतो थे सांथर होती, इस संकूचन चली चलीनलि अलुद्ःně टो हैं, ब्लमोनारी निपरमोनी तो कहते ..... तो एक हाथ में कितने फ्लेंजियस यानि की उंगलिया होती है तो एक हाथ में 14 उंगलिया होती हैं याद रखेगा पेर के भी एक एक पेर में 14 उंगलिया की बात नहीं हो रही है याद रखेगा पेर में 14 हाथ में 15 उंगलिया होती हैं तो उसे क्या कहते हैं कि तेंडन की चोट या तो स्ट्रेंड रहेगा लिगामेंट ज्वाइंड की चोटा है तो इस्प्रेन रहेगा इस्ट्रेन यानि की खिचाओ ठीक है तो यहां पर इस्ट्रेन राइट होगा जब लिगामेंट ज्वाइंड की चोट कहें लिगामेंट की अधिक खिच जाने की कारण तो वहां पर मोच यानि इस्प्रेन होग नेश्ट किस खेल में A, C, E, A सब्द का प्रियोग किया जाता है दोस्तों तो ब्रीज एंड टेनिस दोनों में किया जाता है का अख़ा दोनों राइट होगा next question है खेलों की जन्नी मदर आफ स्पोर्स किसे कहा जाता है तो मदर आफ स्पोर्स खेलों की जन्नी जिमनाश्टी को कहा जाता है and क्यों आफ स्पोर्स खेलों की रानी कहा जाता है एथलेटिस्ट को and next question है कि मैराथन क्या है दोस्तो तो मैराथन युलान के युद्ध के मैधान था प्राचिन उलमपीक में. प्राचिन काल में उसी को मैराथन कहा जाता है. मैराथन नाम का एक जग़ था. लेकिन बर्तमान में अनुराग ठाकूर लेकिन बर्तमान में खेल मंतरी कौन है भारत की अनुराग ठाकूर एन नेक्स कोशन है दोस्तो कि साई का पस्चिम केंदर कहां इस्थित है तो साई का पस्चिम केंदर कहां इस्थित है दोस्तो तो साइँ की 6 केंदर है, कौन-कौन से? 6 केंदर है तो यहां पर परस्चिन केंदर की बात करें तो गुजरात, गांधी नगर गुजरात हो जाएगा गांधी नगर जो है वो गुजरात में है तो इसके साइँ यानि की Sport Authority of India जिसकी इस थपना 25 जनवर में 1984 को हुआ था एंड इसके साइल की 6 छेत्रिये केंदर है जिनके मुख्याले है जैसे कि दश्री केंदर का मुख्याले बंगलावर है 1974 से पुर्वी केंदर कलकत्ता 1982 से उत्री केंदर चंडीगर केंदरिये जो है दिल्ली एंड पस्मी केंदर गांधी नगर गुजरात है एंड उत्र पुर्वी में इमफाल है इसके लिए मैंने ट्रिक बनाया है चंगाई बंदिक चंगाई बंदिक जो से चंडीगर उत्री केंदर है गा से गांधी नगर पस्मी केंदर है इसे इमफाल उत्तर पुर्वी केंद्रे, बंग से बंगलाओन दच्छड केंद्रे, दी से डिल्ली केंद्री केंद्रे, कौसे कलकत्ता पुर्वी केंद्रे एंड नेक्ट पूस्जन है कि बैक अटाइक का संबंध किस खेल से हैं तो बैक अटैक का संबंध खोखों से हैं किसी है दोस्तों खोखों से है एड दोस्तों नेक्ष्ट है कि हमारे मस्तिस्क में रीले सेंटर का कारेकुल करता है तो दोस्तों हमारे जो थैलेमस होता है जो हमारे ठंधा गर्म का महसूस कराता है जो थैलेमस होता है जो ठंधा गर् ट्रेड पर चलते हैं बस पर चलते हैं जाकर के कुछ दूर पर एक कोई station आता है उसी तरह जब हमारे signals जाते हैं हमारे अंगों से Central nervous system के तरफ यानि कि मस्तिष के तरफ तो दाये तरब के जैसे कि हमारा जो मस्तिष खुरता है उल्टा कारे करता है दाय तरब के क्रियाएं का संचालन बाय मस्तिस से और बाय अंगो के क्रियाएं दाय मस्तिस से होता है तो यही पर बदलता है यही पर जब सिगनल्स जाते हैं हमारे अंगो से सेंसरी आरगन से तो थेलेमस के पास जा करके चेंज होते हैं दाएं अंगों से आने वाले सिगनल्स जो होते हैं वहाँ बाएं मस्तिस के तरफ ट्रांसपर होते हैं एंड बाएं तरफ से आने वाले दाएं मस्तिस के ट्रांसपर यहीं पर रुख करके थेलेमस करता है इसलिए थेलेमस को हमारे मस्तिस के रीले सेंटर कहा जाता है दोस्तो कोस्टन्स आयेगा 100% देख लिजेगा यहीं सी नेक्ट कोस्टन है किस खेल में सबसे अधिक दुरघटनाइं होती है तो दोस्तो सबसे अधिक दुरघटनाइं होती है जुडो एंड बॉस्केट बाल में And the next question है कि निंद में इसे क्या विसम है तो दोस्तों खोको के ground का जो line होता है उसकी measurement 4 cm होता है हाकी में साहे 7 cm यानी 3 inch होता है attract and fill के line के मोटाई भी 5 cm होता है तो यहाँ पे फुटवाल का साहे 12 cm यानी 5 inch होता है तो यहाँ पे गलत है तो यहाँ पे बिसम कौन है? फुटवाल जिए नेक्स्ट पेज्ट में इसे क्या विष्ण है AIBA आपका बिलियर्स रिलेटेड नहीं है तो बिलियर्स आपका बिसम है नेश्य दोस्तों निंग में से क्या बिसम है तो लेग में टीविया हड़ी होती है पैर में फिंगर्स को फ्रेंजियस बोला जाता है एंड फेस में जाइगोमेटिक हड़ी होती है एंड हैंड में आपका रेडियर्स अलना होता है हीमर्स हमारे उपरी बाह में होता है तो बिसम आपका यह हो जाएगा खौँ कि सुमेटिक के स्केल में 117 को किसको इंगिट करता है तो दोस्तों मैंने सुमेटिक के बारे में डीटेल में बताया हुआ है सुमेटिक को मिलियम सेल्डन ने जो अमेरिका के चिकिसक थे 1942 में सुमेटिक टाइप इसकेल पर बेक्तिक का वर्गी करूड तीन भागों में इन्होंने किया है एंडुमोर्फिक मेसमोर्फिक एंडुमोर्फिक का स्केल है 711 साथ का मतलब है साथ से इतात पर है सबसे अधिक एक से इतात पर है सबसे कम तो सुरुवार से याद करें सिक्वेंस से एंडोमर्फिक, मेसोमर्फिक एक्टोमर्फिक तो जब एंडोमर्फिक रहेगा तो 711 रहेगा, मेसोमर्फिक रहेगा तो Yie-On-Yine-One रहेगा, Ectomorphic रहेगा, То Y-O-J-A 11-7 का मतलब होगा, कि इसमें, इस भेक्ति में Ectomorphic की माता जादा है Ectomorphic body types ज्यादा है, और Y-O-1 का मतलब है कि Endomorphic का Meosomorphic नहीं हैं, बहुत कम हैं. तो इसका 11-7 inmusic करता है Ectomorphic को, किसको? Ectomorphic अगर लंबी कूद में टाई पढ़ जाए तो निड़े किस बेस पर लिया जाएगा तो यदि लंबी कूद लांग जुम्प में अगर टाई पढ़ जाए तो निड़े जो है नेक्स्ट बेस्ट प्रफॉर्फॉर्वेंस के अधारपन होगा लेश्ट है बिटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत किसे माना जाता है तो आवले को माना जाता है निड़ू में भी पाए जाता है अमरूद में हर इमेज में पाए जाता है बट आवला सबसे बेस्ट आफ़सन होता है आपका बिटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत आवला होता ह नेश्ठे केनाईन की संख्या एक वयस्क पुरूस में कितनी होती है तो दोस्तों हमारे सही में चार अप्रकार के दात होते हैं इंसीजर, केनाईन, प्रीमोरल, एंड़मोरल जिसमें से उपरी पंक्ती की क्योल हम बात करते हैं दोनों पंक्ती की बात मिला करके उपरी पंक्ती में 16 और नीचे पंक्ती में 62 दात होते हैं जिसमें से उपरी पंक्ती में हम इंसीजर, केनाईन, प्रीमोरल, मीरल, चार दो, चार छे यानि चार की संख्या में इंसीजर दो होती है के नाइन एंड चार दो चार छे तो इंसीजर के नाइन प्रिमोरल मोरल तो चार दो चार छे यानि दो उपरी पंक्ती में चार उपरी पंक्ती में होती है इंसीजर दो होती है के नाइन चार होती है Premoral एंचे होती है Moral तो केनाईन जो होता है केनाईन की बात कर रहा है तो उपरी पुर्क्टी में 2 होती है केनाईन और निछी पुर्क्टी में 2 तो कितनी हो जाएंगे 2-2? 4 यानि केनाईन की संख्या कितनी होंगी? 4 याद रखेगा Pasukopopro में पहली बार प्रतिभाग किया था तो 1928 में जिसमें भारत ने स्वर्पदक राप्त किया था सेमी मेंब्रेनियस मसल्स जो है वह हमारे जांक के पीछे इसित होती है तो यहां पे क्या हो जाएगा आंसर तो यहां पे कोस्टर्स थ्वासा मिस्टेक दिया हुआ है यहां पे होना चाहिए था कि सेमी मेंब्रेनियस मसल्स किसे कहते है तो हेमेंस्टरिंग मसल्स जो होता है यहां पे राइट होगा क्योंकि जो हेमेंस्टरिंग मसल्स होती है जांक के पीछे होती है और जो हेमेंस्टरिंग मसल्स होती है यह सेमी मेंब्रेनियस, सेमी टिंडेन तीन मसल्स से मिलकर बना होता है है हमेस्टिंग मसल्स जो हमारे घूटने को मोडने में कामाता है जब आपको घूटने के मोडने में सहायक पेसी का नाम दे हमेस्टिंग मसल्स बोले तो भी राइट होगा semi-memoranous bullet भी right होगा semi-tendineous bullet भी right होगा और biceps femoris bullet भी right होगा इन तीनों में से कोई देदे चारों में से आपका right होगा घुटने को मोडने में क्योंकि hemistric muscles तीन पेसियों से मिलकर बना है semi-memoranous, semi-tendineous, semi-biceps femoris next question है कि man species किस क्रिया में man species कि किस क्रिया में reciprocal innervation होता है man species कि किस क्रिया में reciprocal innervation होता है तो दोस्तों reciprocal innervation होता क्या है कि जब antagonist man species सिथिल अवस्था में तथा agonist man species इस ती हो तो उसे कहते है reciprocal innervation तो इसमें agonist और antagonist दोनों पेसियां आ जाएंगी इसमें एगोनिस्ट और इंटागोनिस्ट दोनों पेसे आ जाएंगी तो यहां पे कौक दोनों राइड होगा एगोनिस्ट जो होता है जो हमारे मसल्स को कंट्रेक्ट करने में मुख्य भूमी का आदा करती है उसे एगोनिस्ट कहते है जो हमारे muscles को contract करने में बिपरीत भूमिका आदा करती है उसको antagonist करते है जैसे माल न जी, आप अपने हाथ को contract करते हैं जैसे आप dumbbell अभियास कर रहे हैं तो जो आप हाथ को contract किये तो उस समय contract करने में मुख्य भूमिका आदा कर रही है बाइसेफ्स muscles तो biceps muscles आपका agonist हो गया, उसके बीपरीत काम कर रहा है, triceps muscles तो triceps muscles आपका antagonist हो गया Next question है कि उस manspacesi संकूचन को क्या कहते है, जिसमें manspacesi के लंबाई बहती है, तथा तनाव बना रहता है तो जब भी manspacesi के लंबाई बहने की बाता है, वहाँ पे होगी isotonic contraction, isotonic exercise ठीक है, isotonic यहाँ पर आपका right होगा, isotonic right होगा, जैसे की strength याई शक्ति को develop करने की तीन विधिया है, isotonic, isometric, isokarnatic इसे के बारे में मैंने detailing बता है, isotonic जो होता है, इसी खोज ली डोने ने 1913 में किया था, इसे पेषी की छोटा बड़ा होता है, इसमें concentric, eccentric के चोटी पेसी चोटी होती है और इस सेंट्रिक में बढ़ी होती है और तनाव बना रहता है गती प्रतेच्श दिखाई देती हैं सकती प्रत करनी की सरोतम बीदी होती है जैसे कलस्थेनिक जया एक ही अस्थान पडर्णा, भारत प्रसिछ, डंबल अभ्यास, medicine wall through, यह सबी आते हैं, isotronic में, and isometric जो होता है, इसको हेटिंग वा मुलर ने 1954 में किया था, इसमें isometric art होता है, iso मतलब same, metric मतलब लंबाई, यानि same लंबाई, कोई change नहीं होता है, लंबाई में same बना रहता है, तनाव बना रहता है, लंबाई में कोई change नहीं होता, और नो परिवरतन जैसे दिवाल को धक्का मारना, और तो दिसरा होता है, आइसो काइनेटिक, जिसकी coach James Perrine ने 1968 में किया था, यह मौसीनों की सहता से किया जाता है, यह जदा तर आइसो काइनेटिक जो है, पानी वाले खेलों में किया जाता है, जैसे rowing, नाओ खेना, पैना, आदी, तो यहाँ पर याद रखिएगा तीनों चीज़े, नेश्ट है, कि health related physical fitness में कितनी कारक होते हैं, तो दोस्तो, physical fitness को दो भागों में बाटा गया है, health related physical fitness and motor scale related physical fitness, तो health related physical fitness में muscular strength, muscular endurance, kardu respiratory endurance, flexibility and body composition आता है, यानि कि कितने कारक होते हैं, पांच कारक होते हैं, health related physical fitness में, and motor skill related physical fitness में भी पांच कारक हैं, जैसे strength, speed, endurance, flexibility, coordination, इस सभी के बारे मैंने detail में वीडियो बनाएंगा दोस्तो, ये के topic आप बहुत detail में पढ़ सकते हैं, next question है, कि पर हेंरिक लिंक का संबंध किसे देशे से रहा है, तो दोस्तो, पर हेंरिक लिंक का संबंध जो है, वहाँ स्वीडन से है, कहां से है, पर हेंरिक लिंक का संबंध स्वीडन से है, जैसे कि आप, कहां से है इनका संबंध स्वीडन से, पर हेंरिक लिंक का संबंध है, स्वीडन से, पर हेंरिक लिंक जो है, तलवारबाजी के प्रसिछक के रुपमेद आठ वर्सों तक कारे किये एंड इन्होंने जिमनास्टिक को चार भागों में बाटा है सैचिक जिमनास्टिक, सैनिक जिमनास्टिक, स्वासवर्दक जिमनास्टिक, कलात्मक जिमनास्टिक इन्होंने पुस्तक लिखे है General Principal of Gymnastic और इनके बाद आते हैं Sweden में जालमर लिंग जो परहनिक लिंग के पुत्र थे और इनके पुत्र ने प्रथम लिंग्याड महुसे मनाया 1949 में स्टाक होम में अपने पिता परहनिक लिंग की वर्स गाठ मनाई जिसमें जिमनास्टिक लिंग्याड की प्रदस्नी हुई और इनके लिंग्याड हुआ 1949 में भारतिय लिंग्याड इस्टाक हो स्वीडन में हुआ और भारतिय लिंग्याड दल के रुप में हनुमान लिंग्याड प्रसारक मंडल अमरावती महराष्टे में ने सारी गतिविधियों का सुन्दर प्रदसन किया यहाँ पर याद रखिएगा कोसिन पूछा जाता है कि किस लिंग्यारड में हनुमान लियारड प्रसारक मंडल ने अमरावती महराष्टे में सारी गतिविधियों का उन्दर प्रदसन किया था तो दितीय लेंगे आड़ उन्य सो उन्चास में नेस्ट है फ्रेंच नेशगाल ने कौन सी पुस्तक लिखी तो दोस्तो फ्रेंच नेशगाल ने ये डेनमार्क के थे डेनमार्क में जिमनाश्टी को अपना राष्टी एक्ता की रुपी पदसित किया तो इन्होंने पुस्तक लिखा है फ्रेंट नेश काल जो है यह आदुनी साइज सिछा के नियू डाली इन्होंने डेनमार्क में पहली बार पर्थन बेक्ती थे जिन्होंने आदुनी साइज सिछा के नियू डाली कहां के थे डेनमार्क के इन्होंने पूस्तक लिखी है Manual of Gymnastic ठीक है इन्होंने कौन सी पूस्तक लिखी है Manual Gymnastic Next question है कि 1936 बरलीन उलम्पिक में मसाल दोल सुरू करने का स्रेक किसी जाता है तो कार्ल डाइम को जाता है किसको जाता है कार्ल डाइम को जाता है And the next question है कि जिमनास्टिक का पितामः किसे कहा जाता है तो दोस्तो जिमनास्टिक का पितामः कहा जाता है जान किस्ट्रोफोर फेडरिक गर्समर्स को तो कौन राइट हो जाएगा आफसर नमबर को गर्समर्थ जर्मन जिमनास्टिक के पितामा यानि जिमनास्टिक के पितामा कहा जाता है जान क्रिस्टोफर फेडरिक गर्स मर्स को इन्होंने दो पूस्तक लिखी जिमनास्टिक फार्दर यंग यानि कि युवाओं के लिए जिमनास्टिक और खेल एन दोस्तो जर्मनी ने आदुनी सारे सिछा का पितामा कहा जाता है तो जान बर्नार्ड बेसदो को में इस कोंसें है कोलेजियम यानि कि थर्मफारवात इसना नगरी का संबंध किस देश से है और तो Collegium यानी थर्म फारवात जिसको Collegium कहा जाता था वहाँ पे तो यह संबंद है कहा तो यह संबंध।कता है रोम से रोम के इतिहास से तोh मैंने युनान युरान का इतिहास, जर्मनी, स्वीडन, डेनमार्क सभी के पारे में साइज सिछा के जो भी इतिहास था, डीटियलें बताया हुआ है, ऐसा किसी ने नहीं बताया है, तो उसको देख लीजिए का वीडियो को, केलोजियम या थमफरवात का संब्ध रोम से है, वहीं पर एक पुछता है कि कीचर इशनान, याने कि मड़ बात कहा परचलित था, तो कहा था, पूरो एथेंस काल में, एथेंस में परचलित था, निमियन खेलों में किसकी पुजा की जाती थी, तो दोस्तों, पूरो एथेंस काल में, पन हैनलिक अखिल एवन खेल का समारो होता था, जिसमें ओलमपीक, पीठियन, इस्थिमियन, निमियन, चार गेम होता था, उलमपीक खेल जो है, वहाँ, इसका आयजन उलमपीक का जियस देता, यनि आकास देता की सद्धाजली के लिए होता था, फीठियन खेल उलमपीक अपलो देता, यनि सूरी देता की सद्धाजली के लिए होता था, इस्थिमियन खेल समुद्र देता, यनि पोसेडियन के समा की लिए रहा होता था और नीमरियन खेल, जी अज द्याये ने जी जेज धर्य देता तो ऐल्म्पिक और नीमियन दूनों जी यस द्याये जिञ्ता के समान में होता था यहां पिस एक asimaj टो साइगा अ कहां परो औलमपिक खेल। तेमियन खेल। परक्रीयन फचिन क्रिकेट में कितनी अमपायर होते हैं। इस क्रिकेट में चार अंपायर होते हैं, दो मैदान में होते हैं, एक टिवी स्क्रीम पे होते हैं, एक रिजवर अंपायर होता है नेश्टर दोस्तों YMCA के नई के पहले डायेटर नेज़े से कौन थे तो YMCA केस अपना 1920 में S.C.B. ने किया था और इसके प्रथम ने दे सकते A.G. नोहरान नेश्टर IOC का गठन यानि इंटरनेश्टर अलम्पिक कमीटे का गठन 23 जून 1894 में बैनल पेरिडी को बैटिंग के द्वारा किया गया था जिसके अधाया पर प्रथम आधनिक उलम्पिक खेल 6 अफरेल 1896 में शुरू हुआ एथेंस के पैना थोनिक स्टेडियम में और आधनिक उलम्पिक को शुरू करने का स्रे है बैरेन पिरिडी को बैटिंग को आधनिक के उलम्पिक अफितामा भी कहे जाते हैं बैरेन वहन्मालवि जी को दोस्तो भारत में inner guide की सुरुवात 1950 में हुआ हैंड में घ्ट कोश्चन है साइं है कि विश्व में token guide को सुरु करने का से किसे जाता है तो ङिश्व में hon गाइड को सुरु करने का स्रे जाता है राबर्ट बेडे को नेस्ट है कि dad in s&s एनसस राष्टी सेवा योजना की सुरुवात किस महापूस के सौवे जर्म दिन की उपलच्छ में हुआ था तो महात्मा गांधी जैसे कि महात्मा गांधी का जर्म 1889 में हुआ था 1869 में हुआ था तो एनसस की स्थापना कब हुआ था 1969 में और 1869 में हुआ था महात्मा गांधी के जर्म तो उनके सवे जर्म दिन की उपलच्छ में NSS यानि की राष्टी से वाजय उजना की इस्थापना हुआ था, शुरुआत किया गया था लेक्षा दोस्तों NCERT की इस्थापना कब हुई? तो दोस्तों NCERT की इस्थापना 1961 में हुआ NCERT का फुल फॉर्म होता है National Council of Educational Research and Training इसको हिंदी में कहेंगे राष्टिय सैचिक, अनुसंधान और पसीचर परिस्थ And the next question है कि लखनो क्रिस्चिन कॉलेज की इस्थापना किसके निरिच्छर में किया गया? तो लखनो क्रिस्चिन कॉलेज की इस्थापना किया गया EW Tade Mumbai के निर्देशन में And the next question है NCC National Cadet Cross कोर के शुरू करने का सरे किसे जाता है? तो इसकी इस्थापना 1948 में हुआ था इसको शुरू करने का सरे जाता है पंडित हिदेनाथ कुझर को And the next question है कि अमेरिका का राष्टिये खेल क्या है तो बेस बाल है And the next question है कि मान स्पेसियों की ताकत याने स्ट्रेंथ को मेजर करने किसे किया जाता है? तो डाइनमो मीटर से किया जाता है किसे? डाइनमो मीटर से यहाँ पे स्किन फोल कैलिपर से तोचा वसा का मापा किया जाता है इस स्पीगनो मैनो मीटर से बलड प्रेसर को मापा जाता है इस पैरो मीटर से फेपो की सोसन चमता मापा जाता है National Law of Momentum यानि समवे का नियम नीटन के किस नियम को कहा जाता है तो नीटन ने तिम नियम दिये है जरतका नियम, समवे का नियम और प्रतिक्रिया का नियम तो समवे का नियम नीटन के दितिये नियम है नेश्ट दोस्तों चक्रासन से सरीर की कोईन सी मान स्पेसी संकूचित होती है तो चक्रासन से सरील के बैक मसल्स जो है वहाँ कांट्रेक्ट होती है नेश्ठ है फीना में यहन से क्या तातपर है तो फेड नेशन इंटर नेशन एसोसियेशन तो नेशनल नहीं है दोस्तों याद रखिएगा यहाँ पे नेशन होगा ठीक है आशन नेंबर कर रगा होगा यहाँ पे फीना में यहन से तातपर है यहाँ आपका किसे तराकी से रेलेटेट है बीसोसन था नेशन होगा ठीक है नेश्ठ है वसा द्वारा ग्लाइकोजन का निर्माई करना क्या कहला ता है तो वसा द्वारा ग्लाइकोजन का निर्माड करना क्या कहलाता है यहाँ पर राइट एंसर हो जाएगा घौ ग्लुको नियोजेनेसिस क्या हो जाएगा ग्लुको नियोजेनेसिस जैसे कि इसके पिछले वीडियो में याने कि इसके सेकेंड पार्ट में थर्ड पार्ट है मैंने बताया है कि ग्लाइकोजन से ग्लुकोज का बनना जब ग्लाइकोजन से ग्लुकोज का बनना ग्लाइकोजे याद रखेगा जब Glycogen से glucose कब भना पुछेगा तो glycogenesis होगा, जब वुअसाः अधा प्रोटीन से glucose कब भना पूछेगा, तो glycogenesis होगा तुख है ठीक है यानि चय अबचय कौन सी ग्रंथी करती है तो यह करती है पैरा थाराईड ग्लेंड यह हमारे अस्तियो दातों के लिए most important होता है कैल्सियम इसका चय अबचय करने का काम करता है पैरा थाराईड ग्लेंड नेस्ट है भारतिय फुटबाल टीम ने किस उलंपिक में चौथे अस्थान बनाया तो 1956 मेलबोर्न उलंपिक में 1948 लंदर इप loveinen PhD ने फेली बार बारतीए फुटबाल ने पहली बार ओलंपिक में खेला था जिसमें कोई मेल नहीं चिता थाites है कोई अस्थान नहीं लाया था नेश्ट है ओलम्पिक के स्वड़ पदक में सिल्वर की मात्रा कितनी होती है तो ओलम्पिक के जो स्वड़ पदक दिया जाता है उसमें सिल्वर की मात्रा कितनी होती है तो 92.5% सिल्वर होता है किसे आत्महत्या की थैली या सुसाइडल वैक कहा जाता है तो कहा जाता है लाइसो सूम को किसको कहा जाता है लाइसो सूम को आत्महत्या की थैली या सुसाइडल वैक कहा जाता है और डाजेश्टु वैक भी कहा जाता है और एटम बम भी कहा जाता है लाइसोसूम को क्योंकि या बैक्टिरिया को मारता है और स्वेम पुरी कोसिका को ही खा जाता है जब कोसिका में कोई गड़ड़ी होता है तो पुरा लाइसोसूम ही फट जाता है क्योंकि इसमें जल अभगटक एंजाइम होती है जिससे पुरा कोशिका कोई खत्म कर देता है यानि कि एक प्रकार के सरी में शफाई का काम करता है इसलिए इसको आत्महत्या की थैली बोला जाता है तो दोस्तो ये था आज की वीडियो में 50 MCQ I hope की सभी कोशिक्रस आपको अच्छे से समझ में आये होगा क्योंकि मैंने हरे कोशिक्रस को पुरे डीटेल में एक्स्प्लेन करते हुए बताया है जितना जरूरत है वहाँ उतना एक्स्प्लेन किया गया है तो दोस्तो कहीं भी कोई भी डाउट होगा किसी कोशिक्रस में आप मुझे कमेट में बताइए उसको मिल करके शालुक किया जाएगा और दोस्तो इसी प्रकार आप डेली बेसे से प्रैक्टिस कीजिए मेरे साथ पूरे एक्स्प्लेनेशन के साथ तो I hope की सभी कोशिक्रस आपको समझ में आए होंगे इस प्रकार आप डेली बेसे से बिजित कीजिए फर्स बार बिजित कर रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए बेल आइकन को प्रेस कर लिजिए जिससे न्यू वीडियो का अप्डिट आप तक पहुंचता रहेगा तो मिलते हैं